Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में rajasthan ptet 2021 की परीक्षा के लिए सामान्य हिंदी के 80 क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकॉन होगा उसको भी दबा लें, इससे आने वाली सारी नए वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। एक क्वेश्चन के लिए आपको 2 से 3 सेकंड का समय दिया जाएगा। 2 से 3 सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। तो आज का टारगेट रहेगा इस वीडियो पर 200 लाइक का। यदि इस वीडियो पर 200 लाइक आती तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं आप लोगों के लिए और भी वीडियो ला सकूं। निर्देश देखिएगा आप लोग, 1 से 10 क्वेश्चन, नीचे एक एक शब्द की वर्तनी के 4 रूप दिए जा रहे हैं, उनमें से शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। तो पहला क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, आशीर्वाद की कौन सी वर्तनी शुद्ध होगी? आशीर्वाद। जो भी बच्चे बी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। कवयित्री कैसे लिखा जाएगा? कवयित्री, ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, कवयित्री। ओके, तीसरा क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, कर्तव्य कैसे लिखा जाएगा? कर्तव्य, ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ऐतिहासिक कैसे लिखा जाता है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐतिहासिक, ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, अनुग्रहित कैसे लिखा जाएगा? अनुग्रहित, ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। छठा क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, निरुच्छय कैसे लिखा जाएगा? निरुच्छय, ऑप्शन ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। सातवां क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, दुरात्म कैसे लिखा जाएगा? दुरात्म, तो जो भी बच्चे बी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। व्यावसायिक कैसे लिखा जाता है? अच्छा ये बताइए जरा, व्यावसायिक। देखिए आंसर आना स्टार्ट हो चुके हैं। जो भी बच्चे ए वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, व्यावसायिक। नवा क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, संस्कृति कैसे लिखा जाएगा? संस्कृति, ऑप्शन बी जो लोग बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ज्योत्सना कैसे लिखा जाएगा? अच्छा ये बताइए, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज्योत्सना, ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ज्योत्सना। 11 से 20 क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, निम्नलिखित में से प्रयुक्त संधि का चयन करना है आप लोगों को। देवार्चन में प्रयुक्त संधि कौन सी होगी? व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, स्वर संधि, इनमें से कोई नहीं। देवार्चन, तो देवार्चन में हो जाएगा आपका स्वर संधि। तो जो भी बच्चे सी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे।
बारहवां क्वेश्चन देखिएगा आप लोग, श्रद्धानंद में कौन सा, सॉरी कौन सी संधि है? श्रद्धानंद में विसर्ग संधि, व्यंजन संधि, वृद्धि संधि, स्वर संधि। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। जो भी बच्चे डी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर हो जाएगी आपकी स्वर संधि। गिरीन्द्र में संधि कौन सी होगी? विसर्ग संधि, स्वर संधि, व्यंजन संधि, इनमें से कोई नहीं। गिरीन्द्र में हो जाएगा आपका स्वर संधि। ऑप्शन बी जो वो लोग बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नबोड़ा, नबोड़ा में प्रयुक्त संधि कौन सी होगी? नबोड़ा, तो नबोड़ा में आपकी हो जाएगी स्वर संधि। तो जो भी बच्चे सी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, लोकेच्छड़ा में प्रयुक्त संधि कौन सी होगी? व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, स्वर संधि, इनमें से कोई नहीं। जो बच्चे सी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। स्वेच्छा में कौन सी संधि होगी? स्वर संधि, विसर्ग संधि, व्यंजन संधि, इनमें से कोई नहीं। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। स्वेच्छा, तो जो भी बच्चे ए वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर हो जाएगी आपकी स्वर संधि। उन्नति, उन्नति में प्रयुक्त संधि कौन सी होगी? व्यंजन संधि, स्वर संधि, विसर्ग संधि, इनमें से कोई नहीं। उन्नति, तो जो भी बच्चे ए वाला ऑप्शन बता रहे हैं बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर हो जाएगी व्यंजन संधि। उद्घाटन में प्रयुक्त संधि कौन सी होगी? उद्घाटन, विसर्ग संधि, व्यंजन संधि, स्वर संधि, इनमें से कोई नहीं। जो बच्चे बी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। मनुकूल में प्रयुक्त संधि कौन सी होगी? मनुकूल में, तो मनुकूल में हो जाएगी आपकी विसर्ग संधि। तो जो भी बच्चे सी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, दुशासन में प्रयुक्त संधि कौन सी होगी? व्यंजन संधि, स्वर संधि, विसर्ग संधि, इनमें से कोई नहीं। दुशासन, जो बच्चे सी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, विसर्ग संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप लोग 21 से तेईस तीस, प्रत्येक प्रश्न में समास के चार विकल्प दिए गए हैं, सभी विकल्प का चयन कीजिए। धनहीन में प्रयुक्त समास क्या होगा? द्विगु, तत्पुरुष, द्वंद्व, अव्ययीभाव। धन से हीन, तो यहां पर हो जाएगा आपका, क्योंकि धन जो है आप वो अलग है आपका और हीन अलग है, तो हो जाएगा तत्पुरुष समास। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। या फिर आप इसे ये बोल सकते हैं धन से हीन। स्वर्गगत में प्रयुक्त समास क्या होगा? स्वर्गगत, तत्पुरुष, द्विगु, कर्मधारय, द्वंद्व। तो यहां पर हो जाएगा आपका तत्पुरुष समास। तो जो भी बच्चे ए वाला ऑप्शन बता रहे हैं, स्वर्ग में गत। पुस्तकालय में कौन सा समास है? कर्मधारय, तत्पुरुष, द्वंद्व, अव्ययीभाव। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। तो पुस्तकालय में हो जाएगा आपका तत्पुरुष समास। तो जो भी बच्चे बी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। दशानन, दश आनन है जिनके, बहुप्रिय, कर्मधार, द्विगु, तत्पुरुष, यानी कि रावण। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका बहुप्रिय समास। त्रिलोचन में प्रयुक्त समास क्या होगा? बहुप्रिय, तत्पुरुष, द्वंद्व, अव्ययभाव। त्रिलोचन, ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बहुप्रिय समास। कमल नयन, द्विगु समास, द्वंद्व, कर्मधारय, तत्पुरुष। यहाँ पर कौन सा समास होगा? कमल नयन। कमल नयन में हो जाएगा आपका कर्मधारय समास। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अन्न जल में प्रयुक्त समास क्या होगा? जहां पर आपका योजक चिन्ह आ जाए वहां पर आपका द्वंद्व समास होता है। तो जो भी बच्चे ए वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अष्टाध्यायी में प्रयुक्त समास क्या होगा? द्विगु, अव्ययभाव, कर्मधारय, तत्पुरुष। तो यहां पर आपका समास हो जाएगा द्विगु समास। Option A is right. यथा समय में प्रयुक्त समास क्या होगा? अव्ययभाव, तत्पुरुष, कर्मधारय, द्वंद्व। यथा समय, तो जो भी बच्चे ए वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। जो आप नियम याद कर लेंगे तो आप सब आपके समझ में आ जाएगा। भर पेट, अव्ययभाव समास, तत्पुरुष, कर्मधारय, द्वंद्व। तो भर पेट में कौन सा समास होगा? अव्ययभाव समास। ऑप्शन ए जो लोग बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। इकतीस से चालीस क्वेश्चन देखिएगा आप लोग। निम्नलिखित प्रत्येक शब्द के पर्यायवाची रूप में चार चार विकल्प दिए गए हैं, उनमें से केवल एक सही है, सही पर्यायवाची का चयन कीजिए। तो पौधा का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? पादप, बिटप, वृक्ष, पेड़। पौधा का पर्यायवाची शब्द होता है पादप। ऑप्शन ए जो लोग बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन, ज्योत्सना का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? प्रकाश, चांदनी, रोशनी, उद्घोत। चांदनी, ज्योत्सना चांदनी को कहते हैं। तो ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पहाड़ का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? गिरी, श्रृंग, पाषाण, प्रस्तर। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। पहाड़ का हो जाएगा पर्यायवाची शब्द गिरी। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वार्ता का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? बातचीत, विवाद, संवाद, बहस। वार्ता का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो वार्ता का पर्यायवाची शब्द होता है बातचीत। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अमृत का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? सभी लोग आंसर बताते हुए चलिएगा। अमृत का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? पीयूष, उदक, अंबु, शहद। सभी लोग आंसर बताते चलेगा। अमृत का पर्यायवाची शब्द होगा पीयूष। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अग्नि का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? अनल, धूम, अनिल, स्फूल, स्फुलिंग। सभी लोग आंसर बताते चलेगा। अग्नि का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? अनल। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ईर्ष्या का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो ईर्ष्या का पर्यायवाची शब्द होता है डहा। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभीष्ट का पर्यायवाची शब्द क्या होगा?
वांछित, सुरभ्य, कल्पित, काल्पनिक। तो अभीष्ट का पर्यायवाची शब्द हो जाएगा आपका वांछित। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मेधावी का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? निष्ठावान, विद्वान, विचारशील, प्रतिभाशाली। मेधावी, ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, प्रतिभाशाली। यथार्थ का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? स्वप्न, कल्पना, आदर्श, वास्तविकता। यथार्थ का पर्यायवाची शब्द वास्तविकता, यथार्थ का शब्द होता है। ठीक है, इकतालीस से पचास क्वेश्चन देखेगा आप लोग। नीचे दिए गए शब्द के लिए चार चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें केवल एक शब्द ही उस शब्द का विलोम है, सही विकल्प का चयन कीजिए। ये आपके विलोम शब्द हैं। जैसे कि अनायास का विलोम शब्द क्या होगा? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। अनायास का विलोम शब्द क्या होगा? तो जो भी बच्चे बी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। सायास। हाश का विलोम शब्द क्या होगा? रास का विलोम शब्द क्या होगा? ह्रास का विलोम शब्द होता है विकास। जो भी बच्चे बी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। संग्रह का विलोम शब्द क्या होगा? संग्रह, सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। संग्रह का विलोम शब्द क्या होगा? संग्रह का विलोम शब्द होता है ऑप्शन डी, त्याग। इसको बोलते हैं त्याग, संग्रह। कृत्रिम का विलोम शब्द क्या होगा? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। कृत्रिम का विलोम शब्द क्या होगा? कृत्रिम का विलोम शब्द होता है प्राकृत। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सामूहिक का विलोम शब्द क्या होगा? सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। सामूहिक का विलोम शब्द क्या होगा? सामूहिक, सामूहिक का विलोम शब्द होता है व्यक्तिगत। ऑप्शन डी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। आदर्श, आदर्श का विलोम शब्द क्या होगा? उदांत, कल्पना, यथार्थ, इतिहास। जो भी बच्चे सी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, यथार्थ। संकल्प का विलोम शब्द क्या होगा? विकल्प, अकल्प, अविकल्प, प्रकल्प। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। संकल्प का विलोम शब्द क्या होगा? विकल्प। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। श्वेत का विलोम शब्द क्या होगा? श्वेत का विलोम शब्द क्या होगा? तो श्वेत का विलोम शब्द होता है श्याम। जो भी बच्चे सी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। सूक्ष्म का विलोम शब्द क्या होगा? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार सभी परीक्षाओं में पूछा भी जा चुका है। राजस्थान की किसी भी परीक्षा में ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। सूक्ष्म का विलोम शब्द होता है स्थूल। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समर्थन का विलोम शब्द क्या होगा? विरोध, खंडन, असहयोग, विद्रोह। समर्थन का विलोम शब्द क्या होगा? समर्थन का विलोम शब्द होता है विरोध। ऑप्शन ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे।
इक्यावन से पैंसठ क्वेश्चन देखेगा आप लोग, रिक्त स्थानों के लिए सही विकल्प चुनना है आप लोगों को। ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। स्वतंत्रता जब स्वतंत्रता में डैश हो जाती है तो जीवन मूल विघटित होने लगते हैं। एक ऑप्शन सही होगा इसमें, तो जो लोग ऑप्शन ए बता रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। प्रेरणा। जिन खोजा तिन पाया गहरे पानी बैठ, मैं डैश डूबन डरी रही किनार बैठ। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। तो जो भी बच्चे सी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। बपुरी, जिसे उचित उत्तर तत्काल सूझ जाए वह डैश कहलाता है। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। तो जो भी बच्चे बी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। महात्मा बुद्ध करुणा के साक्षात थे। महात्मा बुद्ध करुणा के साक्षात क्या थे? ऑप्शन सी विग्रह थे। तो जो भी बच्चे सी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। हास्य विनोद को भाषा और भाषण का डैश माना जाना चाहिए। क्या माना जाना चाहिए? जो भी बच्चे ए वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। भूषण, जीवन की सबसे बड़ी डैश यह है कि उपयुक्त पात्र को उपयुक्त वस्तु नहीं मिलती। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। जो भी बच्चे डी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। जीवन की सबसे बड़ी विडंबना यह है कि उपयुक्त पात्र को उपयुक्त वस्तु नहीं मिलती। अगला क्वेश्चन, यदि इस रोग को आरंभ में ही काबू ना किया गया तो यह डैश हो सकता है। संक्रमण। ऑप्शन ए जो लोग बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। बुद्ध के पूर्व जन्मों की कथाएं डैश कथाएं कहलाती हैं। नैतिक, श्रावक, जातक, तात्विक। जो बच्चे सी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। जातक। घनिष्ठ मित्रों के परस्पर व्यवहार में डैश नहीं होती। सभी लोग आंसर बताते चलेगा। औपचारिकता। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आज के वैज्ञानिक नए नए डैश द्वारा हमारे जीवन को सुखमय बना रहे हैं आविष्कारों से। तो जो बच्चे सी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हमारा देश धीरे धीरे आत्मनिर्भरता की डैश की ओर बढ़ रहा है। सभी लोग आंसर बताते चलेगा। उद्देश्य, मकसद, लक्ष्य, कर्तव्य। लक्ष्य की ओर बढ़ रहा है। उस स्त्री के डैश ने सभी का हृदय द्रवित कर दिया।
विलाप से हृदय द्रवित कर दिया। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सत्य जहां आनंद का डैश बन जाता है वहीं पर साहित्य कहलाता है। श्रोता, चार ऑप्शन आपके सामने है, बताइए क्या आंसर होगा। स्रोत, ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सत्य जहां आनंदित हो चुका है आपका। सदन के नेता ने जोरदार शब्दों में विपक्ष के तर्कों का क्या किया? खंडन किया। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मैं यह सोच भी नहीं सकता कि तुम ऐसा जघन्य क्या करोगे, अपराध, प्रयास, व्यवहार, व्यवसाय, क्या करोगे आप? अपराध करोगे। ऑप्शन ए है जो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित मुहावरे एवं लोकोक्तियों का सही अर्थ बताइए। जैसे कि अंधे की लाठी, अंधे की लाठी का मुहावरा क्या होता है? एकमात्र सहारा। तो जो बच्चे बी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। आंखों में धूल झोंकना का मुहावरा क्या होगा? सभी लोग आंसर बताते चलेगा। आंखों में धूल झोंकना, इसका मुहावरा होता है धोखा देना। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ईद का चांद होना, इसका मुहावरा क्या होगा? ईद का चांद होना, सभी लोग आंसर बताते चलेगा। बहुत दिनों में दिखाई देना। तो जो बच्चे ए वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। खाक छानना, इसका मुहावरा क्या होगा? खाक छानना, ऑप्शन बी जो है आपका भटकना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। छाती पर मूंग दलना, इसका मुहावरा क्या होगा? दुखी को सताना, विजय प्राप्त करना, कठिन कार्य करना, बहुत तंग करना। छाती पर मूंग दलना, इसका अर्थ होता है बहुत तंग करना। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ऊंट के मुंह में जीरा, इसका अर्थ क्या होता है? दोहरा लाभ होना, बुरे काम की ओर इशारा, आवश्यकता से कम, इनमें से कोई नहीं। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेगा। ऊंट के मुंह में जीरा यानी कि आवश्यकता से कम, सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कोयले की दलाली में मुंह काला, इसका मुहावरा क्या होगा? कोयले की दलाली में मुंह काला, इसका अर्थ होता है बुरे कार्य में बुराई ही मिलती है। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मूली गाजर सम, समझना, इसका अर्थ क्या होगा? इसका मुहावरा क्या होगा? मूली गाजर समझना, इसका अर्थ होता है अति तुच्छ समझना। ऑप्शन डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा आप लोग। सिंहावलोकन करना, सभी लोग आंसर बताते चलेगा। इसका अर्थ होता है आगे बढ़ते हुए पीछे की बातों पर नजर डालना। खग जाने खग की ही भाषा, इसका अर्थ क्या होता है? चालाक ही चालाक की भाषा समझता है। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है गाइस, जहां एक ही शब्द के अनेक अर्थ व्यंजित हो तो वहां कौन सा अलंकार होता है? सभी लोग आंसर बताते चलेगा। तो वहां पर होता है आपका श्लेष अलंकार। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सूरदास की भाषा का रूप क्या है? ब्रज। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जायसी की प्रसिद्धि का मूल मूलाधार है। जायसी की प्रसिद्धि का मूलाधार क्या है? पद्मावत। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने कृष्ण संबंधी वर्णन नहीं किया है? कबीर। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। प्रेमचंद किस प्रकार के लेखक थे? प्रगतिशील। ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकन होगा उसको भी दबा लें। इससे आने वाली नए वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।